एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. Social media DN में ये वायरल हो रहा है कि मोदी सरकार जज और Army officer को अपने कब्जे में और अपना control में लेना चाहते हैं। जिस दिन से डी वाई चंद्रचूड़ साहब चीफ justice of India बन गए, उसी दिन से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नींद उड़ गया, यानी मोदी सरकार का नींद उड़ गया है। हर दिन सीजेआई नया नया फैसला दे रहे हैं। वो फैसला Democracy को मजबूत करने के लिए, लेकिन सरकार इन फैसलों में डरे हुए हैं। इसलिए भारत सरकार यानी मोदी जी का सरकार ईडी को मोर पावरफुल बना रहे हैं। ईडी ऐसा एक संस्था है, एक ये मनी लॉन्ड्रिंग का बारे में ये control करता है। इसलिए पीएमएलए यानी prevention of money laundering act को मोर पावर रातों रात बनाया गया है, बनाया जा रहा है। इसमें सरकार का मंशा क्या है, आने वाला वक्त ही बताएगा। आज का तारीख में पीएमएलए यानी prevention of money laundering act को अपोजिशन पार्टी को डराने के लिए, दबाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन वर्तमान केंद्र सरकार भारत का रिटायर्ड justice और भारत का Army officer का ऊपर control लाने के लिए ईडी का पावर बढ़ाया जाना प्रश्न चिन्ह आ रहा है। साथियों, भारत का जुडिशियरी सिस्टम इंडिपेंडेंस होता है। इंडिपेंडेंट जुडिशियरी सिस्टम में सरकार का दखल अंदाज Democracy के लिए खतरा है। न्यायाधीश का ड्यूटी है संवैधानिक प्रक्रिया में जाकर भारत का कॉन्स्टिट्यूशन को पालन करके करके न्याय डिस्चार्ज करना है, जो जनहित के लिए आवश्यकता है, जो संविधान इजाजत देता है, उनके दायरे में रहकर न्यायाधीश अपना न्याय डिस्चार्ज करते हैं। जो क्रिमिनल है, जो दोषी है, उन्हें दंड देना हमारा न्याय व्यवस्था का एक सिस्टम है।
आज आज का तारीख में भारत का सरकार तमाम संवैधानिक संस्थाओं को control करने के लिए जो प्रयास कर रहा है, वो प्रयास का हथियार है ईडी। अभी तक लगभग लगभग सिक्स थाउज़ेंड लोगों का ऊपर ईडी ने केस फ़ाइल की। उनमें से सिर्फ़ 500 लोगों का ही अरेस्ट हो पाया। वर्तमान सुप्रीम कोर्ट जैसे न्याय डिस्चार्ज कर रहा है, उन्हें control में लाना सरकार का कोई बस की बात नहीं है। संविधान प्रणेता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर सुप्रीम कोर्ट को ऐसे ताकत दे दिए हैं। वो ताकत के तहत वो संविधान का सुरक्षा देना उनका कर्तव्य है। The Supreme Court of the India is a court of record and independent judiciary system. जब सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए justice न्याय संवैधानिक प्रक्रिया में डिस्चार्ज करता है, उसी देश का Democracy मज़बूत होता है। सरकार अपना स्वार्थ पाल, स्वार्थ के लिए कभी-कभी संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करने के लिए कोशिश करता है। ईडी सरकार का ऐसा एक हथियार बन गया है। इनके तहत रिटायर्ड Judge, retired army officer को अपने control में लेने के लिए सरकार का एक ये हथियार है। इसीलिए भारत का सरकार ईडी को मोर पावरफुल रातों रात बनाया गया है। हम दो तरफ़ से देखेंगे। ईडी को ज़्यादा पावर देना करप्शन को रोकना है, इनको दुरुपयोग करना Democracy के लिए खतरा है। हमारा भरोसा है जो सरकार संविधान का दायरे में रह के काम करता है, वो कोई भी संवैधानिक संस्थाओं को दुरुपयोग नहीं करेगा। लेकिन वर्तमान सरकार का मंशा क्या है? क्यों रातों रात ईडी को इतना ताकत बनाया गया, इतना पावर क्यों दिया गया? ईडी सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज को भी केस करने की क्षमता दिया गया है। साथियों, ये Democracy के लिए कितना फायदा है, कितना नुकसान है, वक्त ही बताएगा। मेरा ये मानना है, जो भी कानून देश हित में यूज होता है, जो भी कानून भारत का संविधान का दायरे में रह के बनता है, वही कानून देश के लिए फायदा है, देश का सिटीजन के लिए फायदा है और Democracy के लिए फायदा है। जब वो कानून सत्तारूढ़ दल को फायदा दिलाएगा और सत्तारूढ़ दल मिसयूज करेगा, ये Democracy के लिए घातक है। साथियों, आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. अभी तक आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।